नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में आज के इस खास सेशन में जिसमें हम 15 मिनट में 15 सवाल पढ़ते हैं। 6 फरवरी को आपका ये सेशन बेहद महत्वपूर्ण रूप से आप पढ़ने के लिए तैयार हैं। ये सवाल सभी उन परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है जहां पर फैक्चुअल डेटा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अब आपको इसका टेस्ट भी देना होगा और इसके टेस्ट के लिए आप लोगों को मिल रहा है मेरे प्यारे साथियों टाइम जिसमें आपको पढ़ लेना चाहिए और वो टाइमिंग है मेरे प्यारे साथियों संडे के दिन सुबह 11 से 12 के बीच में आप लोगों को इस सेशन का टेस्ट देना होगा। आइए साथियों शुरू करते हैं इस सेशन को सबसे पहले सवाल के साथ में। पहला सवाल बना है, हाल ही में भारत सरकार ने किस योजना की प्रगति की निगरानी के लिए एकीकृत वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो मेरे प्यारे साथियों हाल ही में भारत सरकार के द्वारा मॉनिटरिंग गोबरधन योजना की मॉनिटरिंग के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। क्या है ये गोबरधन योजना? तो मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, जो गाय भैंसों का डंक होता है, यानी कि जो एनिमल हस्बेंड्री के दौरान निकलने वाली जो डंक यानी कि गोबर होता है, उस गोबर को प्रॉपर तरीके से मैनेज कैसे किया जाए ताकि उससे नेचुरल गैस पैदा की जा सके, जिसके अंतर्गत मेरे प्यारे साथियों मीथेन पाई जाती है, यानी कि सी एच फोर जो है उसके बारे में मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर कैसे उसकी पैदावार बढ़ाई जा सकती है, मीथेन गैस को कैसे नेचुरली प्रोड्यूस किया जा सकता है, इसके लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। 3 फरवरी को लॉन्च किया गया है। गोवर्धन स्कीम जो है वो स्वच्छ भारत योजना जो है उसके फेज 2 के अंदर लॉन्च की गई थी और ये वर्तमान में जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा क्रियान्वित की जा रही है। इसे लॉन्च 2014 में किया गया था। जो बायोगैस प्रोड्यूस होती है जिसमें मीथेन का प्रचुरता से पाया जाता है, उसको कंप्रेस्ड स्थिति में सी सी बी जी यानी कंप्रेस्ड बायोगैस नाम से जाना जाता है। मेरे प्यारे साथियों मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके कल आपको इसी पूरी क्लास का टेस्ट देने का समय दिया जाएगा सुबह 11 से 12 स्पेशल क्लास में। और मैपिंग के लिए आज सुबह 10 बजे वाली क्लास में आना ना भूलें, अत्यंत महत्वपूर्ण और जरूरी क्लास आप लोगों के लिए रखी गई है। आइए साथियों बढ़ते हैं आगे दूसरे प्रश्न की तरफ। किस देश के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका ने 5 साल के लिए नई स्टार्ट परमाणु संधि को बढ़ाया है? तो मेरे प्यारे साथियों अमेरिका ने हाल ही में अपनी न्यू स्टार्ट ट्रीटी को रशिया के साथ बढ़ाया है अगले 5 साल के लिए। क्या है स्टार्ट? तो मेरे प्यारे साथियों स्टार्ट है स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी। इसमें क्या होता है? इसमें मेरे प्यारे साथियों असल में अमेरिका आपस में अपने देशों के साथ मिलकर के रशिया जैसे देशों के साथ में यह तय करता है कि वो न्यूक्लियर आर्म्स को नहीं बढ़ाएंगे, ताकि विश्व को एक दूसरे से होड़ के दौरान न्यूक्लियर आर्म्स की मतलब टेंशन ना रहे, इसलिए मेरे प्यारे साथियों यह कार्य किया जाता है। ठीक है, तो ये साथियों जो ट्रीटी है ये 5 फरवरी के समय साइन की गई है। अब ये 5 फरवरी 2026 तक चलेगी।
पहली बार इस ट्रीटी पर अमेरिका और रशिया ने एक साथ 2011 में साइन किया था। आपको मालूम होना चाहिए साथियों कि शीत युद्ध के समय से अमेरिका और रशिया एक दूसरे के धुर विरोधी हैं। उस समय रशिया नहीं हुआ करता था, यूएसएसआर हुआ करता था। अब यहाँ से आगे की बात आपको इस तरह से समझ लेनी चाहिए कि उन्नीस सौ इक्यानवे में यूएसएसआर का विघटन हो गया और रशिया का निर्माण हुआ। तब से रशिया और यूएसए एक दूसरे के धुर विरोधी बने हुए हैं। यदि रशिया के बारे में मैं आपको बताऊं तो दुनिया का क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश रशिया है, जिसका हिस्सा यूरोप में भी आता है और एशिया में भी आता है। यूराल पर्वत श्रृंखला से पश्चिम की तरफ यूरोप है और इससे पूर्व की तरफ एशिया है। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। यूराल पर्वत माउंटेन ये रहा, इससे इस तरफ यहाँ पर ये मॉस्को है। इसकी राजधानी यूरोप में पड़ती है, सिटी ऑफ फाइव पोर्ट्स के नाम से जानी जाती है मॉस्को। व्लादिमीर पुतिन वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तीन हैं। दुनिया का सबसे बड़ा देश है और आबादी के हिसाब से नौवां दूसरा सबसे बड़ा देश है। नासा के पहले जलवायु सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नासा के पहले जलवायु सलाहकार के रूप में फर्स्ट एवर क्लाइमेट एडवाइजर के रूप में नियुक्त किया गया है मेरे प्यारे साथियों गैविन श्मिट को। गैविन श्मिट जो हैं वो नए नासा के सलाहकार हैं। स्पेस साइंस के अंदर उनको नियुक्त किया गया है एज ए क्लाइमेट एडवाइजर। याद रखिएगा मेरे प्यारे साथियों, Goddard Institute of Space Science से ये बिलोंग करते हैं और नासा का मतलब उद्देश्य है कि भविष्य में उनके द्वारा जो कार्य किए जाएं वो 2025 तक नेट जीरो इमिशन पर आधारित हों। नेट जीरो इमिशन का अर्थ होता है कि इनके द्वारा किए गए प्रयोगों से कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन की जो मात्रा है उसका मिनिमम उत्सर्जन लगभग जीरो के बराबर उत्सर्जन हो। बात की जाए नासा की तो यह यूएसए की अंतरिक्ष एजेंसी है जिसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है और ड्वाइट डी आइजनहॉवर इसके संस्थापक हैं। हाल ही में किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो के कार्यवाहक प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सीबीआई का वर्तमान में कार्यवाहक अपॉइंट किया गया है, कार्यवाहक ऑफिसर अपॉइंट किया गया है मेरे प्यारे साथियों प्रवीण सिन्हा को। और ये मेरे जब तक कि कोई दूसरा फुल टाइम मतलब सीबीआई को ऑफिसर नहीं मिल जाता तब तक ये कार्यवाहक एडिशनल डायरेक्टर के पद पर कार्य करने वाले रहेंगे। ये ऋषि कुमार शुक्ला का स्थान लेंगे। इनका कार्यकाल जो है वो दो साल का हो सकता है इनकेस अगर ये रिटायर नहीं होते हैं तो। सीबीआई जो है इनकी स्थापना 1942 के तहत की गई थी। मोटो है इसका इंडस्ट्री इंपार्शियलिटी एंड इंटीग्रिटी, ये इसका इंडस्ट्री है ना, तो ये आपका यहाँ पे मतलब वो है अपराध शाखा के अंतर्गत मतलब यहाँ पे कार्यकारी प्रवीण सिन्हा को बनाया गया है। हाल ही में भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट कौन बनी है? तो मेरे प्यारे साथियों 25 साल की उम्र में कश्मीर की आयशा अजीज जो है वो इंडिया की यंगेस्ट फीमेल पायलट बन गई हैं। और ये मेरे प्यारे साथियों आयशा अजीज हैं, इन्हें आप याद रख सकते हैं 25 साल की उम्र में। अजीज यंगेस्ट स्टूडेंट पायलट बनी थी जिन्हें लाइसेंस मिल गया था 15 साल की उम्र में। और ये MiG nine twenty nine jet Russia के अंदर सुकोल एयरबेस से अपनी ट्रेनिंग प्राप्त की है।
हाल ही में किसके साथ एच ए आर एल ने समग्र कच्चे माल के विकास और निर्माण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, एच ए एल के साथ में मिधानी जो है उनके द्वारा विकसित किया जा रहा है, एक एम ओ you sign किया गया है रॉ मटेरियल डेवलप करने के लिए। किसके द्वारा किया गया है? तो मिधानी के द्वारा किया गया है। क्या करेंगे ये लोग? तो ये मेरे प्यारे साथियों मिश्र धातु निगम लिमिटेड है मिधानी, जो कि हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड, जिसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, एयर एशिया समिट जो चल रही है उसके दौरान ये मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किया है। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो एयरो इंडिया समिट है इसके दौरान लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो तेजस है उसका निर्माण, तेजस का निर्माण H A L Hindustan aeronautics limited के द्वारा किया जाएगा, ये अश्योर किया गया है। मिधानी जो है मेरे प्यारे साथियों मिश्र धातु निगम लिमिटेड है, ये एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है भारत सरकार की, हैदराबाद के अंतर्गत इसका मुख्यालय पड़ता है। जहां एच ए एल की बात की जाए तो इसका मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। विक्रम सिंह बेदी को किस कंपनी के एम डी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो मेरे प्यारे साथियों गूगल क्लाउड के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में, और कहां पर? इंडिया के अंदर विक्रम सिंह बेदी को नियुक्त किया गया है। गूगल क्लाउड ने विक्रम सिंह बेदी को न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया है। 26 साल का इनको लीडरशिप कैरियर का वो है, अनुभव है। करण बाजवा का ये स्थान लेने वाले हैं। गूगल क्लाउड की मैं बात करूं तो बेटा क्लाउड कंप्यूटिंग जो होती है उसके तरीके का ये एक कार्य है, और इसकी ऑनर कंपनी जो है वो गूगल है, और गूगल की ऑनर कंपनी कौन है? तो वो अल्फाबेट है, है ना। और इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। थॉमस कुरियन जो है वो इसके सीईओ हैं। कल्पवनम शहरी वन उद्यान किस राज्य में खोला गया है? तो कल्पवन के नाम से, कल्पवनम के नाम से तेलंगाना के अंदर अर्बन फॉरेस्ट पार्क किए गए हैं गजवेल नामक स्थान पर। सात एक सौ सत्रह हेक्टेयर के अंदर इन्हें बनाया गया है। कल्पवनम अर्बनम फॉरेस्ट पार्क जो है इनको save forest save earth tag के तहत डेवलप किया गया है। ये शहर का छत्तीसवां पार्क है, ये ध्यान रखिएगा। तेलंगाना का निर्माण आंध्र प्रदेश से हुआ था, लैंडलॉक राज्य के रूप में है। इसी के साथ एक और प्रश्न बनता है, हाल ही में किस देश ने जैव ईंधन पर चलने वाला पहला रॉकेट स्टारडस्ट 1.0 लॉन्च किया है? तो ये यूएसए के द्वारा ब्लू शिफ्ट नामक एक कंपनी है मेरे प्यारे साथियों, उनके द्वारा हाल ही में एक ऐसा कार्यक्रम किया गया कि बायोफ्यूल से चलने वाला एक रॉकेट लॉन्च किया गया है, कमर्शियल रॉकेट लॉन्च किया गया है बायोफ्यूल के द्वारा चलने वाला। इस कंपनी का नाम है ब्लू शिफ्ट। ब्लू शिफ्ट नामक कंपनी के द्वारा बायोडीजल से, बायोफ्यूल से, अब ये बताया नहीं है इन्होंने कि ये आ, कौन सा फ्यूल इन्होंने यूज़ किया है, लेकिन बायोफ्यूल उन्हें कहा जाता है जिसमें कि जैव ईंधन के रूप में या तो उन पदार्थों का उपयोग किया जाए जो अल्कोहल सब्सटेंस अपने अंदर रखते हों या एस्टर सब्सटेंस अपने अंदर रखते हों। अल्कोहल रखते हैं तो बायो एथेनॉल कहलाते हैं, एस्टर रखते हैं तो बायोडीजल कहलाते हैं। मेरे प्यारे साथियों, इसके साथ साथ ही ब्लू शिफ्ट कंपनी के बारे में जान लीजिएगा। इसकी स्थापना 2014 में हुई थी। इसके फाउंडर का नाम सशा डेरी है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो यूएस के अंदर है, ब्राउनविक के अंदर। हाइब्रिड रॉकेट इंजन इनका मेजर मोटिव है बनाना। हाल ही में एनएसजी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो मेरे प्यारे साथियों, लेबर मिनिस्ट्री ने एलएनटी के सीईओ सुब्रमण्यम को नेशनल सेफ्टी काउंसिल एनएससी के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया है। तीन साल का यह कार्यक्रम होगा और ये चेयरमैन नेशनल सेफ्टी काउंसिल का नियुक्त किया गया है। ये तथ्य आप याद कर सकते हैं। सुब्रमण्यम एलएनटी के अंदर सैंतीस साल से कार्य कर रहे हैं, लार्सन एंड टुब्रो के अंदर कार्य कर रहे हैं। बात पूछी जाए नेशनल सेफ्टी काउंसिल क्या होती है, तो इसको मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के तहत 4 मार्च 1966 को जनरेट किया गया था हेल्थ और एनवायरनमेंट नेशनल लेवल पर डेवलप करने के लिए। पैंतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेला जुलाई में आयोजित किया जाएगा। इस मेले में निम्नलिखित में से कौन सा थीम देश होगा? तो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर जो इसको आयोजित किया जाएगा, और याद रख लीजिएगा बांग्लादेश को मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर as a theme country note किया जा रहा है। याद रखिएगा बांग्लादेश के साथ में हमने बहुत सारे काम किए हैं। अभी रिसेंटली अगर आपको याद हो तो इक्यावनवा जो हमारा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल था गोवा के अंदर, उसमें भी थीम नेशन के रूप में हमने बांग्लादेश को ही रखा था, ठीक है ना। तो मेरे प्यारे साथियों, ये काफ़ी फेमस मतलब जुलाई में आयोजित किया जाने वाला इंटरनेशनल बुक फेयर है और इसमें क्योंकि बांग्लादेश ने अपनी इंडिपेंडेंस के पचासवीं साल मनाई है, तो ऐसी स्थिति में भारत उसके साथ में सॉलिडरिटी शो करते हुए ऐसा कार्य कर रहा है। बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी भी है, इस चक्कर में यह कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से मनाया जा रहा है। बात की जाए बांग्लादेश की, तो भारत के साथ में सबसे लंबी जो सीमा साझा करता है वो बांग्लादेश ही है और बांग्लादेश पांच राज्यों से पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से भी बॉर्डर साझा करता है। हाल ही में रक्षा मंत्री ने किस स्थान पर chief of air staff conclave का उद्घाटन किया है? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में जो हमारे वो हैं राजनाथ सिंह जी जो हैं रक्षा मंत्री, उनके द्वारा चीफ ऑफ एयर स्टाफ जो है वो बेंगलुरु में किया गया। आपको मालूम होना चाहिए एयरो इंडिया समिट चल रहा है। देश और दुनिया के जितने भी मतलब प्रमुख लोग हैं वो यहाँ पर उपस्थित हैं बेंगलुरु के अंदर। ये तथ्य आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। तीन से लेकर के मेरे प्यारे साथियों सात फरवरी तक चलने वाला है। चीफ ऑफ एयर स्टाफ के साथ मिलकर के यह कार्य शुरू किया गया है। ये कॉन्क्लेव काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप याद रख सकते हैं कि भारत में इसकी वजह से ग्रेटर इन्वेस्टमेंट आने वाले हैं। ह्यूमन फ्रेटर्निटी ऑफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तारीख को मनाया गया था? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही के अंदर चार फरवरी को human fraternity a pathway to future मनाया गया है। और ये किसकी प्रेजेंस में मनाया गया, तो ये हम आपको बता दें, ये यूएन जनरल असेंबली के एक रेजोल्यूशन के माध्यम से बनाया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है लोगों के बीच में संस्कृति की धर्म की और उनके विश्वास की प्रमोशन करना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यूएन अलायंस फॉर सिविलाइजेशन के तहत ये कार्य किया गया है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा क्रिकेटर भारत का सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी बन गया है? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही के अंदर विराट विराट कोहली जो हैं वो 238 मिलियन डॉलर की संपदा के कारण नंबर वन वैल्यूएबल सेलिब्रिटी लगातार चौथे साल पर बन चुके हैं। ये अत्यधिक रूप से महत्वपूर्ण तथ्य आपको याद रख लेना चाहिए। सेकंड और थर्ड स्लॉट जो है वो हिंदी फिल्म क्रिकेटर एक्टर जो है वो अक्षय कुमार को गया है, उसके बाद रणजी रणवीर सिंह को गया है। ये आप लोग इसके अतिरिक्त दो तथ्य और याद रख सकते हैं। ब्रांड वैल्यू के आधार पर विराट कोहली नंबर वन ब्रांड बने हुए हैं। हाल ही में किसी बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के रूप में इंडिया के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना गया है। तो मेरे प्यारे साथियों, अजय सिंह जो है वो उन्हें president of boxing federation of India का चुना गया है। ये तथ्य आपको मालूम होना चाहिए। ये एक इलेक्शन के अंदर जिनमें हेमंत कुमार कालिया भी थे, उनके स्थान पर इन्हें लोगों ने चुना है। ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। अजय सिंह स्पाइस जेट एयरलाइंस के चेयरमैन भी हैं। ये एडिशनल तथ्य आपको पता होना चाहिए। तो ये था मेरे प्यारे साथियों आपके सामने प्रॉपर जानकारी आज के सेशन के बारे में। आज हमारी स्पेशल क्लासेस में आप यूरोप का मैप समझने वाले हैं, पूरा डिटेल से हम उसको समझेंगे बेसिक्स के साथ में। साथ में हम क्वेश्चंस का भी डिस्कशन करेंगे। ग्यारह बजे एक मोटिवेशनल सेमिनार रखी गई है आप लोगों के लिए, अत्यंत रूप से महत्वपूर्ण है, उसे भी जान लीजिएगा। इसके साथ साथ हमने जो सोमवार से शनिवार तक ये सुबह चार बजे के सेशन में जो करंट अफेयर पढ़ा है, इसका रिवीजन कल सुबह ग्यारह बजे यानी रविवार सुबह ग्यारह बजे आपके लिए लाया जा रहा है। अपना ख्याल रखें, मेरा नया बैच आ रहा है सोमवार से वर्ल्ड ज्योग्राफी का, उसके लिए आप Ankit ten referral code use कर सकते हैं। टेन परसेंट डिस्काउंट आपको उससे प्राप्त हो जाएगा। वहीं मार्च में ये जो डिस्काउंट है ये भी कम होकर के दस प्रतिशत से पाँच प्रतिशत होने जा रहा है। तो go and grab the offer. Thank you so much. See you in seven seven A M class.